Hey everyone, welcome to JK Civil Services. As you all know, हमारी REASONING की क्लासेस चल रही हैं, ओके, एंड आज का जो टॉपिक है that is centre code and roll numbers. Okay, हम लोग ऑलरेडी REASONING का पार्ट वन जो है वो कंप्लीट कर चुके हैं एंड अभी हम पार्ट टू के टॉपिक्स जो है वो कर रहे हैं। ओके, एंड पार्ट टू में से ही आपका एक टॉपिक जो है that is centre codes and roll numbers. चलिए पहले इसका थोड़ा इंट्रो कर लेते हैं। देखिए, centre code and roll numbers में आपके दो पार्ट आते हैं, एक तो हो गया सेंटर कोड, दूसरा हो गया रोल नंबर्स। ठीक, आपको एक डिजिट दिया होगा, ठीक है, मान लीजिए one two three four five and six. आपको बोला होगा कि पहले दो डिजिट्स जो हैं वो आपके सेंटर कोड्स हैं और बाकी जितने भी डिजिट्स बच जाते हैं वो आपका क्या है, रोल नंबर। रोल नंबर यानी कि उसको हम और किस नाम से बोल सकते हैं, एनरोलमेंट नंबर। आपको पता है जब हम लोग एग्जाम देने जाते हैं तो कुछ तो सेंटर कोड होता है हमारे, हमारा जो पूरे का पूरा रोल नंबर होता है उसमें कुछ डिजिट्स जो होते हैं वो सेंटर कोड्स होते हैं और कुछ डिजिट्स जो होते हैं वो रोल नंबर्स होते हैं। ठीक, सिमिलरली यहाँ पे भी आपको कुछ डिजिट्स जो है वो गिवन होंगे, उनमें से आपको एक्सट्रीम लेफ्ट पे जो दो डिजिट्स होंगे वो आपको कंसिडर करने हैं एज सेंटर कोड्स एंड बाकी जितने भी सारे डिजिट्स बच जाते हैं उनको आपको क्या मान के चलना है, उनको आपके मा-, उनको आपको मान के चलना है रोल नंबर्स। ठीक है, उसी के बेसिस पे आपको क्वेश्चन आएंगे। पहले दो डिजिट्स जो है लेफ्ट यानी कि लेफ्ट वाली साइड वो क्या होंगे, रोल, वो क्या होंगे, सेंटर कोड्स, एंड राइट वाली साइड बाकी जितने भी डिजिट्स बच जाते हैं वो आपके क्या होंगे, वो आपके रहेंगे रोल नंबर्स। ओके, तो चलिए विदाउट अ डू आज का टॉपिक शुरू करते हैं। देखिए, ऐसे आपको एक टेबल दिया होगा, इसमें आपको बहुत सारे, ये देखिए बहुत सारे डिजिट्स दिए होंगे, ठीक, बहुत सारे डिजिट्स दिए होंगे। तो आपको बोला जाएगा कि जो लेफ्ट में दो डिजिट्स हैं वो सेंटर कोड हैं। जैसे इसमें लेफ्ट के दो digit sixty five is your centre code, इसमें eighty eight is your centre code, इसमें thirty three is your centre code, इसमें eighty one is your centre code, इसमें eighty eight is your centre code, इसमें forty seven is your centre code and बाकी जितने भी बच जाते हैं जैसे two three four five that is your roll number, four seven five two this is your roll number, eight three seven nine this is your roll number, eight three two five this is your roll number, one nine two three this is your roll number, one nine two seven this is your roll number. Okay, अब देखिए, तो आई होप समझ आ गई होगी चीज़ें। अब है एक चीज़ यहाँ पे सीरियल नंबर। सीरियल नंबर क्या होता है, ठीक है, सीरियल नंबर होता है ये देखिए, जो बाकी मान लीजिए सीरियल नंबर और रोल नंबर आप मान लीजिए सेम है, ठीक, सीरियल नंबर और रोल नंबर मान लीजिए आप सेम है, serial number is equal to roll number, ठीक है। तो रोल नंबर क्या है, रोल नंबर है लास्ट के चार डिजिट, तो ये क्या होगा, ये रोल नंबर या सीरियल नंबर होगा, ये रोल नंबर या सीरियल नंबर होगा, ये रोल नंबर या सीरियल नंबर, इसमें सीरियल नंबर वन नाइन टू सेवन होगा, इसमें सीरियल नंबर वन नाइन टू थ्री होगा, इसमें serial number six three eight, six three seven eight होगा, इसमें सीरियल नंबर टू थ्री फोर फाइव, इसमें सेवन थ्री टू फाइव, इसमें one nine two seven. Serial numbers आपको क्यों बता रही हूँ, क्योंकि आगे जो क्वेश्चन आने वाला है उसमें आपको सीरियल नंबर पे, रोल नंबर पे, सेंटर कोड पे क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। ठीक, तो चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन पे।
ये आपको टेबल दिया है, इसके बेसिस पे आपको कुछ क्वेश्चंस जो है वो पूछे गए हैं। अब देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, which of the following centres has lowest serial number. Lowest serial number, सबसे पहले तो लोवेस्ट सीरियल नंबर ढूंढिए। Serial number is equal to roll number, ठीक। तो लोवेस्ट रोल नंबर ढूंढिए सर, ज़रा ढूंढिए लोवेस्ट रोल नंबर। इसमें रोल नंबर क्या है, वन नाइन टू सेवन, ठीक। एक सेकेंड, इसमें रोल नंबर क्या है, वन नाइन टू सेवन, इसमें है थ्री सेवन एट टू, इसमें सेवन थ्री टू फाइव, इसमें वन टू ज़ीरो ज़ीरो, इसमें फोर थ्री टू वन, इसमें टू सेवन एट थ्री। इसमें से सबसे लोवेस्ट रोल नंबर ढूंढिए कौन सा है। ये वन थाउजेंड तो नहीं आएगा, वन थाउजेंड है, ये थ्री थाउजेंड, सेवन थाउजेंड, ये one thousand, twelve hundred, four thousand तो नहीं आएगा, टू थाउजेंड भी नहीं आएगा, सेवन थाउजेंड भी नहीं आएगा, थ्री थाउजेंड भी नहीं आएगा। अब यहाँ पे भी वन थाउजेंड है और यहाँ पे भी वन थाउजेंड है, लेकिन ये वन नाइन टू सेवन है, ये वन टू ज़ीरो ज़ीरो है, तो इसमें लोवेस्ट सीरियल नंबर ये आएगा, ठीक, या रोल नंबर। अब इसमें क्या आएगा, देखिए सेवन है, इसमें वन है, इसमें फोर थ्री वन टू है, सेवन नाइन टू टू को मैं सेवन थाउजेंड रीड कर रही हूँ, ठीक है, क्योंकि ये मेंशन मतलब ये मैटर करेगा आगे जाके। फिर वन थाउजेंड है, ये ये फोर थ्री वन टू यानी कि फोर थाउजेंड की लाइन में है, ये सिक्स थाउजेंड की लाइन में है, ये भी फोर थाउजेंड की लाइन में, ये टू थाउजेंड की लाइन में, ठीक। तो टू थाउजेंड वाले कट हो गए, फोर वाला भी कट हो गया, सिक्स वाला भी, फोर वाला भी, ठीक है, सेवन वाला भी, तो सबसे लोवेस्ट इसमें क्या आ गया, वन नाइन टू थ्री, ठीक, इसमें आया वन नाइन टू थ्री सबसे लोवेस्ट। अब देखिए इसमें क्या आया, seven three eight six, eight three two five, one nine two seven, eight three seven nine, four eight four three and seven one seven वाला तो नहीं आएगा, फोर थाउजेंड वाला भी नहीं आएगा, एट थाउजेंड वाला भी नहीं आएगा, वन थाउजेंड वाला आ सकता है, एट थाउजेंड नहीं आएगा, सेवन थाउजेंड नहीं आएगा। तो वन थाउजेंड ये जो है one thousand nine hundred and twenty seven, इसमें से सबसे, इस कॉलम में से सबसे छोटा serial number one nine two seven है। बी कॉलम में सबसे छोटा serial number one nine two three है। ए कॉलम में सबसे छोटा serial number one two zero zero है। समझ लग गई? अब इस वाले में देख लेते हैं, क्योंकि हमें लोवेस्ट सीरियल नंबर देखना है, उसके बाद उसके बेसिस पे क्वेश्चन करना है। अब देखिए two eight nine six, three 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 eight, eight one eight seven, five three four seven, four seven five two, nine nine zero one, ये तो सबसे हाईएस्ट है, ये तो नहीं आएगा। फोर थाउजेंड भी नहीं आएगा क्योंकि इससे छोटा तो टू थाउजेंड है, थ्री थाउजेंड भी नहीं आएगा, एट थाउजेंड भी नहीं आएगा, फाइव थाउजेंड भी नहीं आएगा। तो टू एट नाइन सिक्स जो है वो छोटा सीरियल नंबर है। अब ये क्या बोल रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन बोल रहा है which of the following centres, कौन सा ऐसा सेंटर है, यानी कि कौन सा ऐसा सेंटर कोड है which has lowest serial number, जिसका सीरियल नंबर सबसे छोटा है। तो serial number two eight nine six में से, वन नाइन टू सेवन में से, वन नाइन टू थ्री और ट्वेल्व हंड्रेड में से सबसे छोटा कौन सा है? ट्वेल्व हंड्रेड है। ट्वेल्व हंड्रेड सबसे छोटा सीरियल नंबर है। सबसे पहले हमने कॉलम वाइज सबसे छोटे सीरियल नंबर को फाइंड किया। इस कॉलम में ट्वेल्व हंड्रेड को सिलेक्ट किया, बी कॉलम में वन नाइन टू थ्री को सिलेक्ट किया, सी कॉलम में वन नाइन टू सेवन को सिलेक्ट किया, टू एट नाइन सिक्स को हमने डी कॉलम में सिलेक्ट किया। अब जो हमने चार सिलेक्ट किए, एक, दो, तीन और चार, चारों कॉलम्स में से, उनमें से भी देखना है कि सबसे छोटा सीरियल नंबर कौन सा है। तो ट्वेल्व हंड्रेड जो है वो सबसे छोटा सीरियल नंबर है, ठीक, अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो सबसे छोटा सीरियल नंबर है उसका सेंटर कोड क्या है। तो इसका सेंटर कोड क्या है, देखिए 65 है, 65, तो 65 आपका आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन ये नहीं पूछ रहा था कि सबसे छोटा सीरियल नंबर क्या था, क्वेश्चन ये पूछ रहा था कि जो सबसे छोटा सीरियल नंबर है उसका सेंटर कोड बताइए। तो सेंटर कोड तो हम तभी बताएंगे जब हमें पहले पता चलेगा कि सबसे छोटा सीरियल नंबर है कौन सा। ठीक है, I hope ये चीज़ समझ आ गई होगी। अब देखिए इसका आंसर क्या था, 65। अब सेकंड क्वेश्चन क्या है, सेकंड क्वेश्चन पूछ रहा है which of the following centres has highest serial number, मतलब इनमें से कौन सा ऐसा सेंटर कोड है जिसका सीरियल नंबर हाईएस्ट है, जिसका सीरियल नंबर हाईएस्ट है। मतलब क्या करना है, इस क्वेश्चन में सबसे छोटा सीरियल नंबर ढूंढ रहे थे, इस क्वेश्चन में सबसे बड़ा सीरियल नंबर यानी कि सबसे बड़ा रोल नंबर ढूंढना है। ठीक, और जो सबसे बड़ा रोल नंबर आएगा उस रोल नंबर का सेंटर कोड क्या है बाद में वो बताना है। ठीक है, क्वेश्चन समझ आ गया। इस क्वेश्चन में सबसे बड़ा सीरियल नंबर देखना है और फिर उस सीरियल नंबर का क्या सेंटर कोड है वो आपको ऑप्शंस में से चूज करना है। समझ लग गई क्वेश्चन की? चलिए आगे चलते हैं। अब क्या करेंगे, सेम वैसे ही करेंगे, ए ए ए बी सी और डी में से क्या फाइंड करेंगे, सबसे छोटा, आ, सबसे बड़ा सेंटर कोड, ठीक है, सबसे बड़ा क्या करेंगे, रोल नंबर यानी कि सीरियल नंबर फाइंड करेंगे। अब देखिए one nine two seven, three seven eight two, seven three two five, one two zero zero, four three two one, two seven eight three. One nine two seven तो बड़ा नहीं हो सकता, थ्री भी नहीं हो सकता, सेवन हो सकता है, वन तो नहीं हो सकता, फोर थाउजेंड की लाइन में है, ये टू थाउजेंड की लाइन में है, तो इसमें seven thousand three hundred and twenty five जो है वो आपका सबसे बड़ा सीरियल नंबर आता है। बी कॉलम में देखिए क्या आता है, seven nine two nine, one nine two three, four three one two, six three seven eight, four three two zero, two three four five. इसमें से आपका सेवन नाइन टू नाइन जो है सबसे बड़ा सीरियल नंबर आता है। ठीक, इसमें से देखिए सी कॉलम में seven three eight six, eight three two five, one nine two seven, eight three seven nine, four eight four three, seven one three one. Seven नहीं आएगा क्योंकि सेवन से बड़ा एट भी गिवन है। ठीक है, फोर भी नहीं आएगा, फोर से बड़ा एट है, वन तो नहीं आएगा, सेवन भी नहीं आएगा। अब देखिए एट थ्री टू फाइव है और एट थ्री सेवन नाइन है, तो एट थ्री टू फाइव और एट थ्री सेवन नाइन में से सबसे बड़ा serial number eight three seven nine है, तो एट थ्री सेवन नाइन को चूज़ कर लेंगे। ठीक, अब देखिए डी पार्ट, डी कॉलम में से two eight nine six, three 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 eight, eight one eight seven, five three four seven, four seven five two, nine nine zero one. Two तो नहीं आएगा, थ्री भी नहीं आएगा, एट भी नहीं आएगा, फाइव भी नहीं आएगा, फोर भी नहीं आएगा, nine nine zero one, nine thousand nine hundred and one. ठीक है, ये आपका सबसे बड़ा सीरियल नंबर आएगा। अब जो आपने चार चूज़ किए हैं, जो आपने चार चूज़ किए हैं जैसे seven three two five, seven nine two nine, eight three seven nine और नाइन नाइन जीरो वन में से सबसे बड़ा कौन है?
सबसे छोटा है seven three two five, seven three two five, seven three two five से फिर बड़ा कौन है? सेवन नाइन टू नाइन, लेकिन सेवन नाइन टू नाइन से भी बड़ा है eight three seven nine, eight three seven nine से भी बड़ा है नाइन नाइन जीरो वन। तो नाइन नाइन जीरो वन आपका सबसे बड़ा सीरियल नंबर है। तो हमें सबसे बड़ा सीरियल नंबर नहीं पूछा गया है, हमें पूछा गया है कि सबसे बड़ा सीरियल नंबर जो है उसका सेंटर कोड क्या है। तो उसका सेंटर कोड क्या है? एटीन। तो देखिए ज़रा एटीन, ये एटी वन हो गया, ये एटी एट हो गया, forty seven and eighteen. Eighteen आपका आंसर रहेगा। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है, एक सेकेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, which of the following centres is mentioned the most number of times in above table. बोल रहा है कि कौन सा सेंटर, यानी कि कौन सा सेंटर कोड आपसे मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स यहाँ पे रिपीट किया हुआ है। जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे मेंशन किया हुआ है सेंटर कोड, वो आपसे पूछा जा रहा है। क्या एटी एट सबसे ज़्यादा मेंशन किया हुआ है, क्या एटीन सबसे ज़्यादा बार आ रहा है, क्या एटी वन सबसे ज़्यादा बार आ रहा है, या थर्टी थ्री आ रहा है, ठीक। तो देखिए सबसे पहले देखिए एटी एट कितनी बार आ रहा है, ठीक। इसमें एटीन है, थर्टी थ्री, एटी एट एक बार आ गया, sixty five, forty seven, eighty one, eighty one, sixty five, forty seven, thirty three, eighteen and eighty eight दो बार, यहाँ पे एटी एट तीन बार, यहाँ पे एटी एट चार बार, fifty one, thirty three, eighteen, eighty one, thirty three, fifty one, eighty eight और एक बार, forty seven, eighty one, eighteen. कितनी बार आया एटी एट? एक, एक, दो, तीन, चार और पाँच बार। तो एटी एट आपका फाइव टाइम्स आया, ठीक। अब बाकी के सेंटर्स भी देख लेते हैं ज़रा। आप एटीन को देख लीजिए, एटीन तो चलिए एक बार आया, ये थर्टी थ्री है, ये sixty five, forty seven, eighty one, eighty one, sixty five, forty seven, thirty three, eighteen दो बार आया, ये एटी एट है, ये eighty eight, eighty eight, fifty one, thirty three, eighteen तीन बार आया, एटी वन है, थर्टी थ्री, फिफ्टी वन है, eighty eight, forty seven, eighty one and eighteen. That means एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार। एटीन आपका कितनी बार आया? चार बार, ठीक है, एक सेकेंड, एटीन आपका आया है चार बार। I hope clear हो रही हैं चीज़ें, ठीक है। अब देखिए, अब एटी वन का देख लेते हैं, एटी वन देख लेते हैं कितनी बार आया। Eighteen, thirty three, eighty eight, sixty five, forty seven, eighty one एक बार, एटी वन दो बार, sixty five, forty seven, thirty three, eighteen, eighty eight, eighty eight, eighty eight, fifty one, thirty three, eighteen and eighty one, thirty three, fifty one, eighty eight, forty seven and eighty one. तो एटी वन कितनी बार आया? एक बार, दो बार, तीन बार एंड चार बार। एटी वन भी आपका चार बार आया। अब देखिए थर्टी थ्री, थर्टी थ्री देखिए कितनी बार आया आपके पास, थर्टी थ्री देखिए, थर्टी थ्री देखिए एक बार, sixty five, forty seven, eighty one, eighty one, sixty five, forty seven, thirty three, eighteen, eighty eight, eighty eight, eighty eight, fifty one, thirty three, eighteen, eighty one, thirty three, जो जब जहाँ जहाँ पे थर्टी थ्री आ रहा है गोला करते जाइए, fifty one, eighty eight, forty seven, eighty one and eighteen. तो थर्टी थ्री आया आपका एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार। थर्टी थ्री भी आपका चार बार आया। तो एटी वन आपका चार बार आ रहा है, थर्टी थ्री आपका चार बार, एटीन आपका चार बार, सबसे ज़्यादा बार जो रिपीट हो रहा है वो है एटी एट, ठीक है। तो एटी एट आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा, ठीक।
आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following centres is mentioned the least number of times in above table. ठीक है, बोल रहा है क्वेश्चन कि ये जो आपको टेबल गिवन है, इस क्वेश्चन में आपको क्या करना था, इस क्वेश्चन में आपको वो सेंटर कोड बताना था जो सबसे ज़्यादा बार, मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स जो हो रहा था रिपीट। लेकिन यहाँ पे इसका उल्टा बताना है, यहाँ पे बताना है कौन सा ऐसा सेंटर कोड है जो least number of times repeat हो रहा है। ठीक है, सबसे कम बार रिपीट हो रहा है। ओके, समझ लग गई। चलिए फिर से वही सेम अप्रोच रखेंगे। पहले 65 देख लीजिए कितनी बार आ रहा है और गोला करते जाइए जहाँ जहाँ 65 आ रहा है। 18, 33, 88, 65 एक बार, 47, 81, 81, 65 दो बार, 47, 33, 18, 88, 88, 88, 51, 33, 18, 81, 33, 51, 88, 47, 81 एंड 18। तो 65 आया आपका दो बार, ठीक है, एक बार और दो बार। ठीक, चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। अब 33 देख लेते हैं। ठीक, अब देख लीजिए 33, 18 तो नहीं है, 33 हो गया एक, 88 आ गया, 65, 47, 81, 81, 65, 47, 33, 18, 88, 88, 88, 51, 33, 18, 81, 33, 51, 88, 47, 81 एंड 18। तो कितनी बार आया 33? एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार। 33 आपका आया चार बार, ठीक है, चार बार। अब देखिए ज़रा 47, ठीक है, अब 47 भी है ऑप्शन में, 47 देख लीजिए कितनी बार आ रहा है, 18, 33, 88, 65, 47, 81, 81, 65, 47, 33, 18, 88, 88, 88, 51, 33, 18, 81, 33, 51, 88, 47, 81 एंड 18। तो 47 आया एक बार, दो बार एंड तीन बार, तीन बार आपका 47 आया। ठीक, अब देखिए ज़रा 61 है, अब है आपका 61, 61 देखिए ज़रा कितनी बार आ रहा है, 18, 33, 88, 65, 47, 81, 81, 65, 47, 33, 18, 88, 88, 88, 51, 33, 18, 81, ठीक है, 33, 51, 88, 47, 81, 18। तो दैट मीन्स एक भी बार ये ज़ीरो टाइम्स रिपीट हो रहा है। ठीक है, 61 जो है ज़ीरो टाइम्स, यानी कि 61 तो आ ही नहीं रहा है। ठीक है, तो आपके ऑप्शन यानी कि which of the following centres is mention the least number of times in above table, तो ये तो मेंशन ही नहीं हो रहा है, ये तो ज़ीरो है, मेंशन है ही नहीं टेबल में, ये चार बार हो रहा है, दो बार हो रहा है, तीन बार हो रहा है, तो 61 will be your answer. I hope चीज़ें क्लियर हो रही होंगी आपको। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अब अब देखिए अगेन आपको क्या दिया हुआ है, आपको टेबल एक दिया हुआ है, ठीक है। फिर से आपको एक टेबल दिया हुआ है एंड उसके बेसिस पे आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये आपका टेबल है, ठीक, ये आपका टेबल है। अब देखिए first two digits denote centre code, last four digits denote enrolment number. ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ठीक है। जो भी कंडीशन होगी वो आपको क्या दी होगी, वो आपको क्वेश्चन में गिवन होगी उसी कंडीशन के बेसिस पे। जैसे यहाँ पे बोला था कि पहले दो डिजिट्स जो है सेंटर कोड होंगे एंड लास्ट के चार डिजिट्स जो है वो एनरोलमेंट नंबर होंगे। फिर हमने पहले दो डिजिट्स को सेंटर कोड लिया एंड लास्ट वाले डिजिट को रोल नंबर लिया या सीरियल नंबर लिया, ठीक। तो मतलब जो आपको क्वेश्चन में गिवन होगा आपको उसी के बेसिस पे क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। अब देखिए ये हमारे पास दिया हुआ है टेबल, ठीक, ये हमारे पास रोल नंबर्स दिए हुए हैं। ये आपका ए कॉलम रहेगा, ये आपका बी कॉलम, ये आपका सी कॉलम, ये आपका डी कॉलम, जैसे आपको पता है क्या होता है, ठीक। अब देखिए बोल रहा है in how many centres was the examination conducted. बोल रहा है कितने ऐसे सेंटर्स हैं, टोटल सेंटर्स बताइए जिनमें एग्जामिनेशन हुआ था, ठीक। रिपीटेशन यहाँ पे आपको नहीं लेना है, ठीक है, रिपीटेशन यहाँ पे आपको नहीं लेना है। चलिए आप देखते हैं, फोर्टी वन ये एक सेंटर कोड आया, फिफ्टी टू आया एक, सिक्सटी फाइव आया एक, फिफ्टी नाइन आया एक, सिक्सटी सिक्स आया एक, फिफ्टी फाइव आया एक, ठीक। फिर आया थर्टी टू, फिफ्टी फाइव नहीं आएगा क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे हमने काउंट कर लिया है फिफ्टी फाइव को। सिक्सटी सिक्स नहीं आएगा क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे सिक्सटी सिक्स को काउंट कर लिया है। फिफ्टी टू आएगा, फिफ्टी टू भी नहीं आएगा क्योंकि हमने ऑलरेडी यहाँ पे एक कॉलम में इसको काउंट कर लिया है। फोर्टी वन नहीं आएगा क्योंकि पहला ही फोर्टी वन था, हमने उसको काउंट कर लिया है। फिफ्टी नाइन नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे हमने काउंट कर लिया है। चलिए फिफ्टी फोर आएगा क्या? फिफ्टी फोर देखिए कहीं पे है, forty one, fifty two, sixty five, six, fifty nine, sixty six, sixty five, हाँ फिफ्टी फोर तो आएगा क्योंकि अभी तक रिपीट नहीं हुआ है। फिफ्टी फाइव नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे रिपीट हो चुका है। सिक्सटी सिक्स नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे रिपीट हो चुका है। फिफ्टी टू नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे रिपीट हो चुका है। फोर्टी वन नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे रिपीट हो चुका है। सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे रिपीट हो चुका है, ठीक। सिक्सटी थ्री अभी तक कहीं पे नहीं आया तो सिक्सटी थ्री को काउंट कर लेते हैं। उसके बाद सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर भी अभी तक कहीं पे नहीं आया तो सिक्सटी फोर को भी काउंट कर लेंगे। फिफ्टी फाइव को नहीं काउंट करेंगे क्योंकि फिफ्टी फाइव यहाँ पे ऑलरेडी आ चुका है। सिक्सटी सिक्स को नहीं करेंगे काउंट क्योंकि सिक्सटी सिक्स यहाँ पे आ चुका है। फिफ्टी नाइन को काउंट नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे फिफ्टी नाइन आ चुका है। फोर्टी वन को नहीं करेंगे काउंट क्योंकि फोर्टी वन यहाँ पे आ चुका है, ठीक। तो कितने सेंटर्स हो गए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। टोटल दस सेंटर्स ऐसे थे जिनमें एग्जामिनेशन हुआ था। तो क्या दस आएगा, क्या बारह आएगा, क्या आठ आएगा, क्या ग्यारह आएगा? तो दस जो है वो आपका आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है from the above given table find out how many students had sixty six as their centre code. बोल रहे हैं कि ऐसे कितने स्टूडेंट्स हैं, ऐसे कितने स्टूडेंट्स हैं जिनका सेंटर कोड सिक्सटी सिक्स था, यानी कि सिक्सटी सिक्स को देखना है कितनी बार रिपीट हो रहा है, ठीक है।
सिंपल सी बात है। ये टोटल, अगर ये हमारे पास टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, अगर ये हमारे पास टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, तो इसमें से वो स्टूडेंट्स फाइंड कीजिए और गिनिए, उन स्टूडेंट्स का नंबर बताइए जिनका कोड 66 है। तो इसका 66 है इस कॉलम में, ठीक है, ये तो नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं। और ये जो है ये बंदा, इसका 66 कोड है, ठीक है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। उसके बाद ये जो बंदा है इसका कोड है 66, ठीक है। उसके बाद ये भी नहीं है, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये, ये जो बंदा है इसका कोड है 66। तो 66 चार बंदों का कोड है, चार ऐसे बच्चे हैं जिनका कोड 66 है। तो क्या आएगा इसका आंसर? आंसर आएगा चार, फोर आएगा। That means four ऐसे बच्चे हैं जिनका कोड क्या है, 66 है, ठीक है, सेंटर कोड जिनका 66 है। I hope ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब देखिए इसमें आपको बहुत अलग तरीके के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं centre code and roll numbers में। क्या आपको दिया जाएगा, जैसे 36 एंड 25, आपको मतलब कभी-कभी ये क्लासिफिकेशन की फॉर्म में भी आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। मान लीजिए, मान लीजिए 36 और 25, देखिए 5 5 5 का स्क्वायर थर्टी, अ, 25 होता है, 6 का स्क्वायर 36 होता है, ठीक है। और 12 का स्क्वायर क्या होता है 144, एंड 13 का स्क्वायर क्या होता है 169, 10 का स्क्वायर क्या होता है 100, 11 का स्क्वायर होता है 121, ठीक है, 3 का स्क्वायर होता है 9, ठीक है, एंड, अ, 8 का स्क्वायर होता है 64। अब देखिए 12 13 5 6 10 11, that means 10 में एक ऐड किया, प्लस वन करो, फिर प्लस वन करो, फिर यहाँ पे भी प्लस वन करो, जिसका स्क्वायर है फिर प्लस वन करो, फिर जो आंसर आएगा उसका स्क्वायर, उन वो दो आपस में पेयर्स बना रहे हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है, 3 से 8 तक जाने के लिए हमें 5 प्लस करना पड़ेगा, जबकि हर कहीं पे प्लस वन प्लस वन हो रहा था, लेकिन यहाँ पे प्लस फाइव करना पड़ेगा। तो ये आपका ऑड वन आउट है। कभी-कभी आपको जो centre code and roll numbers हैं उनमें ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ठीक है। इसलिए मैंने सोचा कि there should not be anything left, इसलिए I have brought the classification वाले क्वेश्चंस भी इस लेक्चर में, ठीक है। आप इसको प्रैक्टिस के तौर पे भी ले सकते हैं, ठीक। अब देखिए 26 माइनस 13, जब 26 में से 13 माइनस करेंगे तो 13 आएगा, ठीक। 18 में से 5 माइनस करेंगे तो 13 आएगा, 20 में से 7 माइनस करेंगे तो 13 आएगा, 40 में से 20 माइनस करेंगे तो 20 आएगा। तो ये ऑड वन आउट है, क्योंकि बाकी जितने भी पेयर्स हैं उनका माइनस करके 13 आ रहा है, 13 आ रहा है, 13 आ रहा है, बट इसका क्या आ रहा है 20, तो this is odd one out, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए 1357, ठीक है, 3579, 2865, 11 13 5 7। देखिए 1 भी ऑड, 3 भी ऑड, 5 भी ऑड, 7 भी ऑड, 3 5 भी ऑड, 7 भी ऑड एंड 9 भी ऑड नंबर है, ठीक है। प्राइम की बात नहीं कर रही हूँ, प्राइम नंबर अलग होता है, ऑड नंबर अलग होता है। प्राइम नंबर वो नंबर्स होते हैं जो इटसेल्फ से और 1 से डिविजिबल होते हैं, ओके। एंड ऑड नंबर्स कौन से होते हैं? ऑड नंबर जैसे 1 हो गया, 3 हो गया, 5 7 9, ठीक है।
ऐसा मान सकते हैं कि जो टू से कम्प्लीटली डिविजिबल नहीं होते। ओके, तो इलेवन भी ऑड है, थर्टीन भी ऑड, फाइव भी ऑड, सेवन भी ऑड। यहाँ पे फाइव तो ऑड है लेकिन six is an even number, eight is an even number, two is an even number. तो ये जो पहले तीन ऑप्शंस थे ये सारे क्या थे, ऑड नंबर्स के कॉम्बिनेशन थे, बट ये ऑड और इवन नंबर का कॉम्बिनेशन है, तो this will be your, this will be your different one. Okay, अब देखिए इसमें आपसे क्या पूछा जा रहा है, one two three four eight nine ten eleven three four five six one eight two three. देखिए वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, मतलब ये कंटिन्यूअस चल रहा है, कंजिक्यूटिवली चल रहा है। एट के बाद नाइन, नाइन के बाद टेन, टेन के बाद इलेवन, ठीक है, तो मतलब ये भी कंटिन्यूअस काउंटिंग चल रही है। थ्री के बाद फोर, फोर के बाद फाइव, फाइव के बाद सिक्स, तो ये भी कंटिन्यूअस काउंटिंग चल रही है। लेकिन वन के बाद एट थोड़ी आता है, वन के बाद टू आता है, ठीक है, फिर लेकिन यहाँ पे क्या है, एट आया, फिर तो टू और थ्री था, वन के बाद टू और थ्री था, लेकिन बीच में एट आया, इसने ख़राब भी कर दी, तो डी पार्ट जो है वो आपका ऑड वन आउट हो जाएगा, ठीक। चलिए अब देखिए नेक्स्ट क्या है, two four eight sixteen, four eight sixteen thirty two, three nine twenty seven fifty four, five ten twenty and fifty. देखिए टू से टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर आ जाएगा, फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट आ जाएगा, एट को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए फोर को टू से करो एट आ जाएगा, एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो सिक्सटीन टू ज़ा thirty two. That means two से हर कोई डिजिट जो है वो टू से मल्टीप्लाई हो रहा है, फिर वो नेक्स्ट डिजिट दे रहा है। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए फाइव टू ज़ा टेन, फिर टेन टू ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी इंटू टू ज़ा ट्वेंटी इंटू टू ज़ा, यहाँ पे क्या आ रहा है ट्वेंटी इंटू, यहाँ पे नहीं बन रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा twenty seven, twenty seven into twenty seven into three, three seven ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री टू ज़ा सिक्स सेवन एट, तो एटी फोर, एटी फोर यहाँ पे एटी फोर आएगा, फिफ्टी फोर नहीं आएगा, यहाँ पे एटी फोर आएगा, ठीक है। इसको पीडीएफ आपको एडिटेड मिलेगी, यहाँ पे एटी फोर आएगा, तो ट्वेंटी सेवन इंटू थ्री, ठीक, तो ट्वेंटी सेवन इंटू थ्री क्या होता है, एटी फोर आता है, ठीक, एटी वन आता है। एक सेकेंड, मैंने यहाँ पे फिफ्टी फोर क्यों लिखा है, यहाँ पे आप एटी वन कर दीजिएगा, ठीक, एटी वन यहाँ पे आप कर दीजिएगा, यहाँ पे आप एटी वन कर दीजिएगा, थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन, ठीक है, यहाँ पे आप एटी वन कर दीजिएगा, ये आपको पीडीएफ एडिटेड मिलेगी। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे भी सेम नंबर से मल्टीप्लिकेशन हो रही है, यहाँ पे भी सेम नंबर से मल्टीप्लिकेशन हो रही है, यहाँ पे भी सेम नंबर से मल्टीप्लिकेशन हो रही है, लेकिन यहाँ पे सेम नंबर से मल्टीप्लिकेशन नहीं हो रही है, तो this will be your odd one out, ठीक है। ये जो है यहाँ पे आपको मैं एडिट करके फिफ्टी फोर की जगह एटी वन आएगा, ओके, पता नहीं गलती क्यों हुई है मेरे से। चलिए अब देखिए forty nine minus thirty three, forty nine में से थर्टी थ्री माइनस करेंगे तो कितना आएगा, नौ में से तीन छः, चार में से तीन एक, तो सोलह आएगा, ठीक है, सोलह आएगा। सिक्सटी टू में से फोर्टी सिक्स करेंगे, सिक्सटी टू में से फोर्टी सिक्स कीजिए, बारह में से छः छः, तो पाँच में से चार एक, तो ये भी आएगा आपका सोलह, ठीक। एटी थ्री में से सिक्सटी सेवन कीजिए, एटी थ्री में से सिक्सटी सेवन, तेरह में से सात तो छः आएगा, और फिर सात में से एक तो ठीक है, ये भी सोलह आएगा, ठीक। और सत्तर में से फिफ्टी फाइव, सेवेंटी में से अगर फिफ्टी फाइव जाएंगे तो दस में से पाँच तो पाँच, यहाँ पे छः में से एक आएगा, ठीक। हाँ, तो ये आ रहा है आपका पंद्रह, ठीक है। इसका डिफरेंस भी सोलह, इसका डिफरेंस भी सोलह, इसका डिफरेंस भी सोलह, लेकिन इसका डिफरेंस आ रहा है पंद्रह, तो this will be your odd one out, ठीक है। ये आपके लिए क्वेश्चंस इसलिए लेकर आई हूँ क्योंकि सेंटर कोड और रोल नंबर्स जो हैं उनमें कभी-कभी क्लासिफिकेशन के क्वेश्चंस भी आते हैं, और क्लासिफिकेशन क्योंकि आपके सिलेबस में है तो मैंने सोचा कि प्रैक्टिस भी हो जाएगी आप लोगों की, और अगर आते आगे पूछे भी जाते हैं ऐसे क्वेश्चन तो भी आप तैयार रहेंगे इनके लिए, ठीक है। तो फाइव में से सेवन माइनस कीजिए, फाइव में से सेवन माइनस कीजिए तो माइनस टू, इलेवन में से ट्वेंटी नाइन माइनस कीजिए तो एक सेकेंड, नहीं ये माइनस का क्वेश्चन नहीं है, देखिए इसको आपको कैसे लेकर चलना है, ये एक पेयर है, ये एक पेयर है, ये माइनस नहीं है, ठीक है, माइनस नहीं है मतलब ये पेयर्स को सेपरेट करने के लिए लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये इन दोनों का एक पेयर है, इन दोनों का एक पेयर, इन दोनों का एक पेयर, इन दोनों का एक पेयर। आप देखिए अगर आप देखेंगे फाइव और सेवन जो है दोनों प्राइम नंबर्स हैं, इलेवन और ट्वेंटी नाइन जो है दोनों प्राइम नंबर्स है। देखिए प्राइम नंबर्स होते हैं one two, two is the only even prime number, ठीक है, वन टू थ्री फाइव सेवन, फिर आएगा इलेवन थर्टीन सेवनटीन नाइनटीन, ठीक है, फिर आएगा ट्वेंटी थ्री, फिर आएगा आपके पास ट्वेंटी नाइन, ठीक है। तो देखिए इलेवन, इलेवन और ट्वेंटी नाइन भी प्राइम नंबर्स है, फाइव और सेवन भी है, फाइव और सेवन भी है, थर्टीन और थर्टी सेवन, थर्टी सेवन भी आपका एक प्राइम नंबर है, तो थर्टी सेवन और थर्टीन भी प्राइम नंबर है, लेकिन फिफ्टीन और ट्वेंटी सेवन प्राइम नंबर नहीं है। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी सेवन थ्री से भी डिविजिबल है, फिफ्टीन भी थ्री से डिविजिबल है, और हमने बोला था प्राइम नंबर सिर्फ वो नंबर्स होते हैं जो वन और फिफ्टीन से होते डिविजिबल, ठीक, लेकिन फिफ्टीन तो थ्री से भी है, तो that means three भी आएगा, तो ये प्राइम नंबर नहीं है, प्राइम नंबर ये क्या पेयर ये नहीं है, ठीक है। I hope समझ आ रही होगी चीज़ें। Four nine sixteen twenty five, देखिए टू टू ज़ा फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फिर एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, नाइन नाइन ज़ा एटी वन, टेन टेन ज़ा हंड्रेड, इलेवन इलेवन ज़ा वन ट्वेंटी वन। ओके, स्क्वायर हो रहा है, ठीक है, स्क्वायर हो रहा है, ठीक।
ओके, अब देखिए यहाँ पे फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स एंड सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन। ठीक, देखिए यहाँ पे टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, फोर के बाद फाइव, एट के बाद नाइन, नाइन के बाद टेन, टेन के बाद इलेवन, यहाँ पे फाइव के बाद सिक्स, सिक्स के बाद सेवन, सेवन के बाद एट, यहाँ पे थ्री के बाद फोर, फोर के बाद फाइव आना चाहिए था, यहाँ पे यहाँ पे सिक्स है, तो ये ऑड आपका हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कंसेक्यूटिव नंबर्स के स्क्वायर है, यहाँ पे भी कंटिन्यूअस नंबर्स के स्क्वायर है, यहाँ पे भी कंटिन्यूअस नंबर्स के स्क्वायर है, लेकिन यहाँ पे वो सीरीज़ नहीं बन रही है, तो that is why this one will be your odd one out. ठीक, अब देखिए choose a number which is different from the rest. Fifteen, twenty one, twenty four, twenty nine. देखिए ट्वेंटी फोर भी थ्री से डिविजिबल है, ट्वेंटी वन भी थ्री से डिविजिबल है, फिफ्टीन भी थ्री से डिविजिबल है, लेकिन ट्वेंटी नाइन को थ्री से डिवाइड नहीं कर सकते। ऑल्सो आप क्या कर सकते हैं, ये प्राइम नंबर है, ये तो प्राइम नंबर नहीं है, ये प्राइम नंबर नहीं है, ये भी प्राइम नंबर नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये प्राइम नंबर है, that is why this is different. ठीक, बाकी के क्वेश्चंस जो है वो आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन है, देखिए जैसे ये हो गया, ये हो गया, ठीक है, ये आप कर लेना, उसके बाद ये हो गया, ये हो गया, क्योंकि बहुत सारे बच्चे प्रैक्टिस क्वेश्चंस मांग रहे थे, तो ये आप प्रैक्टिस कर सकते हो। आई होप आज का लेक्चर जो है वो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। अगर रहा, रहा है तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। See you in the next lecture, till then good bye, thank you.